यहाँ पे अगर आप पुलिस ऑफिसर को मना करते हो तो पुलिस के पास कोई अधिकार नहीं होता है कि वो आपको अरेस्ट कर लेगी। अब मान लेते हैं आप लोगों को भी ये वीडियो देखने के बाद लग रहा होगा भैया ये तो थ्योरेटिकल बात है, बोलने में आसान लगता है, लेकिन पुलिस वाले तो हमें अरेस्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर एक इंपॉर्टेंट मुद्दा मैं आप लोगों के सामने डिस्कस करने वाला हूं। जैसे कि आप सभी लोगों ने देखा होगा कि सोसाइटी के अंदर जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं वो कोई लोगों को जो है अपना पकड़ लेते हैं और उनसे डिटेल्स पूछने लगते हैं। अब तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा रेजिडेंस कहाँ है, तुम कहाँ रहते हो और यहाँ पर तुम क्या कर रहे थे। और ऐसे केस में जो यंगस्टर्स होते हैं, पुलिस ऑफिसर जो है उनको कंपेल करते हैं, मजबूर करते हैं कि अपने PAPA SE BAAT KARAO, अपनी मम्मी से बात कराओ, जब भी हम तुम्हारे को जाने देंगे। अगर तुम एक बार हमारे आ, अपने पापा से हमें बात करा दोगे, अपने पेरेंट्स से बात करा दोगे, जब भी हम तुम्हारे को जाने देंगे, वरना हम तुम्हारे को अरेस्ट कर लेंगे। अब ऐसे केस के अंदर जो यंगस्टर्स होते हैं वो थोड़ा सा घबरा जाते हैं और मजबूरन उनको जो है पुलिस की बात माननी पड़ती है, या फिर मजबूरन एट द एंड वो कोई ऑल्टरनेटिव रास्ता अपनाते हैं और पुलिस ऑफिसर से बोलते हैं कि नहीं ऑफिसर आप घर पे बात मत करिए, या हम आपको घर पे बात नहीं करा सकते हैं वगैरह वगैरह। और एक ऐसी situation आ जाती है जहां पर ब्राइब उनको मांग देनी पड़ती है और पुलिस ऑफिसर के द्वारा मांगी जाती है। सीधी बात में ये बात आप भी अच्छे से जानते होंगे और आप लोग ये प्रैक्टिकली हर जगह पे देखते होंगे। अब रिसेंटली अभी मेरा एक पर्सन, एक नोन पर्सन के साथ भी ऐसा इंसिडेंट हुआ था। एंड यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझेंगे तो अगर कोई भी एक लड़का और एक लड़की अगर वो 18 साल से उम्र से ज्यादा है, यानी कि 18 प्लस है, और वो अपना कोई भी अपना पब्लिक प्लेस में घूम रहे होते हैं साथ में, तो ऐसे केस में अगर कोई भी पुलिस ऑफिसर उनको रोकते हैं और पूछते हैं कि तुम्हारा नाम क्या है और तुम्हारा रेसिडेंस क्या है, तुम लोग कहां रहते हो, तो यहां पे उस लड़का और उस लड़की, या लड़का दो अपने दोस्त घूम रहे हैं, दो लड़कियां अपनी दोस्त घूम रही हैं, या कोई अपने कपल्स घूम रहे हैं इनफैक्ट, तो ऐसे केस में आपकी as a citizen of India आपका यहाँ पे ड्यूटी है कि आप उन पुलिस ऑफिसर को अपना नाम बिल्कुल ट्रूली बताओगे, कहां पे आप रहते हो वो एड्रेस बिल्कुल ट्रूली बताओगे। वो आपसे मांगते हैं कि भाई अपना आईडी प्रूफ आप दिखाइए, तो वेरीफाई करने के लिए, चेक करने के लिए कि आपने अपना नाम गलत तो नहीं बताया, आपने अपना रेसिडेंस गलत तो नहीं बताया। तो अगर आप अपने पार्ट पे बिल्कुल ठीक हो, आप अपने पार्ट पे बिल्कुल ये बात ट्रूली बता देते हो, तो नाउ पुलिस के पास कोई अधिकार नहीं है आपको अरेस्ट करने का। लेकिन आप अगर अपना नाम गलत बताते हो या अपना नाम जो है आप अपना घर का एड्रेस गलत बताते हो, तो आप पुलिस वालों को अधिकार दे रहे हो कि भाई हमें अरेस्ट कर लो, क्योंकि एज पर सेक्शन नंबर 42 ऑफ CRPC यहां पे पुलिस के पास अधिकार होता है कि अगर आपने नाम और एड्रेस गलत आया, automatically police will arrest you. इतनी सी बात कंप्लीट हो जाती है। लेकिन अब दूसरा क्वेश्चन मैंने आपको जो आ, समझाने के लिए वीडियो बनाई है कि अगर पुलिस ऑफिसर आपको बोलते हैं कि आप अपने पेरेंट्स से बात कराइए, मम्मी से बात कराइए, पापा से बात कराइए, जब भी हम आपको जाने देंगे, तो क्वेश्चन ये आता है कि आप पुलिस ऑफिसर किसी 18 प्लस वाले बंदों को, जो कपल्स हैं, लड़का लड़की साथ घूम रहे हैं, दो दोस्त साथ घूम रहे हैं, एक्स वाई जेड कोई भी situation हो, तो क्या पुलिस ऑफिसर ऐसे किसी को रोक के पूछ सकते हैं, आ, आ, मांग कर सकते हैं अपने पापा से बात करो जब भी हम जाने देंगे? तो आंसर इज नो, यहाँ पे अगर आप पुलिस ऑफिसर को मना करते हो तो पुलिस के पास कोई अधिकार नहीं होता है कि वो आपको अरेस्ट कर लेगी। मान लेते हैं आप लोगों को भी ये वीडियो देखने के बाद लग रहा होगा भैया ये तो थ्योरेटिकल बात है, बोलने में आसान लगता है, लेकिन पुलिस वाले तो हमें अरेस्ट कर लेते हैं। लेकिन मैं उसी का आपको जवाब देना चाहूँगा कि अगर पुलिस ऑफिसर आपको अरेस्ट कर लेते हैं तो आप उनसे डायरेक्ट पूछिएगा कि भाई आपके पास ऑफिसर ग्राउंड क्या है, आपने हमसे नाम पूछा हमने वो बता दिया, रेजिडेंस पूछा हमने वो बता दिया, एज पर सेक्शन नंबर 42 आप हमें अरेस्ट नहीं कर सकते। फिर भी आप अगर हमसे पूछते हैं, बोलते हैं कि भाई नाम अपना घर वालों से बात कराओ, हम आपको एज पर लॉ, और हम 18 प्लस हैं दोनों, ये रही हमारा आईडी प्रूफ के अंदर एज, आप मैं ये आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं, हम आपको बात नहीं करा सकते और ना ही आप हमें कंपेल कर सकते हैं। अगर फिर भी आप हमारे को अरेस्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे को ग्राउंड बता दीजिए कि आप किस ग्राउंड पे हमें अरेस्ट करने के लिए लेके जा रहे हो। दूसरी बात यह हो गई, क्योंकि पुलिस की यहां पे ड्यूटी है कि भाई आपको अरेस्ट करा जा रहा है तो ग्राउंड तो बताओगे ना, किस आधार पे अरेस्ट कर रहे हो, क्या ग्राउंड है, क्योंकि हमारे भारत में ऐसा कोई भी कानून नहीं है कि आप अगर पुलिस ऑफिसर बोलता है कि आप अपने मम्मी पापा से बात कराओ और आप उन्हें मना कर रहे हो, 18 प्लस भी हो आप और आप मना कर रहे हो, पुलिस वाले आपको अरेस्ट कर लेंगे। No, there is no kind of any law, कोई भी ऐसा सेक्शन नहीं है, कोई भी ऐसा कानून नहीं है, ठीक है। अगर फिर भी पुलिस वाले आपको अरेस्ट कर लेते हैं तो आपके यहाँ पे पूरी की पूरी ड्यूटी है कि आप उनसे पूछिए कि भैया कौन से आ, कानून के तहत या कौन से सेक्शन के तहत आप हमें अरेस्ट कर रहे हो। ये बात मैं आपसे क्यों बोल रहा हूं, ये बात आप पहचान सको ताकि जो पुलिस ऑफिसर आपको बताए कि भाई हमने आपको इस आधार पर अरेस्ट करा है और इस सेक्शन के अंदर अरेस्ट करा है, तो वो आधार और वो सेक्शन क्या बेलेबल ऑफेंस में आता है या नॉन बेलेबल ऑफेंस में आता है। अगर बेलेबल ऑफेंस में आता है तो पुलिस वालों को तो ऑटोमेटिकली उसी टाइम आपको बेल पर रिहा करना पड़ेगा, क्योंकि bailable offence as per section number 436 of the CrPC आप वो पुलिस ऑफिसर एकदम रिलीज करेंगे ही करेंगे, ये रूल है। पहली बात ये दिमाग में क्लियर हो जाती है। और अगर मान लेते हैं नॉन बेलेबल ऑफेंस है कि अगर पुलिस वाले बोलते हैं कि भाई आपने तो बहुत संगीन अपराध करा है, हमें नाम ना बताकर, सॉरी हमें आ, अपने मम्मी पापा से बात ना करा के आपने तो बहुत संगीन अपराध करा है, मान लेते हैं नॉन बेलेबल ऑफेंस अगर पुलिस कोई बनाती है आपके ऊपर, नॉन बेलेबल ऑफेंस में आपको अरेस्ट करेगी, तो 24 घंटे के अंदर अंदर पुलिस फिर भी मजबूर है कि आपको मैजिस्ट्रेट साहब के पास में पेश करेगी करेगी एज पर सेक्शन नंबर 57 ऑफ द CrPC. क्लियर बात है। अब यहां पे जब आप मैजिस्ट्रेट के सामने जाओगे तो पुलिस ऑफिसर से मैजिस्ट्रेट पूछेंगे कि हाँ भाई किस आधार पर अरेस्ट कराया आपने, पुलिस ऑफिसर मैजिस्ट्रेट को बोलेंगे जी इस आधार पे अरेस्ट करा है। आप बोलिएगा वहां पे कि भैया क्या सबूत है, हमने ऐसा कोई अपराध संगीन करा है, हमने तो केवल मम्मी पापा से बात कराने से मना करा है, एज पर लॉ 18 प्लस हम हैं और हमारे पास पूरा फंडामेंटल राइट है कि भाई हम कहीं पे भी घूम सकते हैं, किसी के साथ भी घूम सकते हैं और यहां पे कोई भी पर्सनल, पुलिस पर्सनल हमें रोक नहीं सकता है और हमारे से क्वेश्चनिंग नहीं कर सकता है, अपने हमारे को कंपेल नहीं कर सकता है कि मम्मी से बात कराओ, पापा से बात कराओ। पुलिस ने हमारे को रॉन्गफुली अरेस्ट करा है हम, और इनफैक्ट आप साथ में पुलिस वालों को जो है ऊपर कंपनसेशन भी क्लेम कर सकते हो। दूसरी बात, अगर पुलिस वालों ने आपसे रिश्वत मांगने की कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट तरीके से बात करी है, उसके बेसिस पे भी आप यहां पे पुलिस ऑफिसर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा सकते हो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत। इसके अंदर और भी बहुत सारे आपके लॉज आपको पूरा का पूरा प्रोटेक्शन देते हैं। सीधी बात एंड सिंपल बात यही है कि अगर कोई पुलिस ऑफिसर आपसे बोलता है कि मम्मी से बात कराओ, PAPA SE BAAT KARAO, तो उनसे आप पूछिएगा, और मतलब आप अगर मना करना चाहते हो, आपको नहीं कंफर्टेबल लग रहा है कि भाई मुझे मम्मी या पापा किसी से बात करानी है, तो आप पुलिस वाले से सीधा मना कर सकते हो। लेकिन फिर भी अगर पुलिस वाले आपको डराते हैं, धमकाते हैं कि हम आपको अरेस्ट कर लेंगे, यू हैव द राइट कि आप पूछिएगा कि आप किस आधार पर हमें अरेस्ट करेंगे। ये आधार जानने का मतलब क्या है कि बेलेबल ऑफेंस में अरेस्ट कर रहे हो या नॉन बेलेबल ऑफेंस में अरेस्ट कर रहे हो। बेलेबल में कर रहे हो तो ऑटोमेटिकली बेल पे आपको बॉन्ड भरने के बाद एकदम रिहा करेगा ही करेगी पुलिस, आपको जेल जाने की भी जरूरत नहीं है। अब इसके बाद नॉन बेलेबल ऑफेंस है, 57 के तहत 24 घंटे के अंदर अंदर कोर्ट, पुलिस ऑफिसर अपनी कस्टडी में आपको रखेंगे, फिर मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करेंगे। तो वहां पे क्या करेंगे, किस मुंह से क्या बोलेंगे पुलिस ऑफिसर कि हमने क्यों अरेस्ट करा, क्या ग्राउंड बनाया, और अगर कोई आधार बता भी दिया, सबूत कहां है, एविडेंस तो दिखाओ। मैजिस्ट्रेट साहब बोलेंगे पुलिस ऑफिसर से कि तुम्हारे पे क्या सबूत है, सबूत तो दिखाओ हमारे को कि ये लड़का लड़की साथ थे या लड़का लड़की आपस में घूम रहे थे, क्या ये सबूत दिखाएंगे? ऑटोमेटिकली आपको रिहा मैजिस्ट्रेट कर देंगे, फिर उल्टा आप केस उस पुलिस वाले के खिलाफ इजीली चला सकते हो। सीधा एंड सिंपल सॉल्यूशन ये होता है। तो आइंदा आपको कोई भी कंपेल करता है, कोई भी डराता है, धमकाता है पुलिस ऑफिसर कि मम्मी PAPA SE BAAT KARAO, अगर आप 18 प्लस हो तो यहां पे आपको कंपेल कोई नहीं कर सकता, सीधे तौर पे आप ये बात अपना समझ लीजिएगा। लेकिन अगर आप 18 प्लस नहीं हो तो यहां पे एक ड्यूटी आती है लॉफुल गार्जियनशिप की। तो यहां पे आप अगर अपनी मर्जी अगर आपकी है कि आपका कोई बॉयफ्रेंड है, कोई गर्लफ्रेंड है और आप जो है अपना कहीं भी फ्रीली घूम रहे हो, लेकिन आपकी उम्र क्या है, 18 साल से कम है, तो आपकी कंसेंट की कोई मान्यता नहीं होती है। आपकी कंसेंट किसकी मानी जाती है, आपके लॉफुल गार्जियन की। इसीलिए अगर आप 18 साल से कम हो तो पुलिस वाले आपको कंपेल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप 18 साल से ज्यादा हो आपको पुलिस वाले कंपेल नहीं कर सकते, कोई भी तरह का कंपेल नहीं कर सकते हैं। एज पर सेक्शन नंबर 90 अगर हम पढ़ते हैं इंडियन पिनल कोड 1860 के अंदर, वहां पे कंसेंट का टर्म डिफाइन करा हुआ है, वही कानून हमारा एप्लीकेबल भारत के अंदर होता है। तो आज के बाद आप लोग कभी भी डरिएगा मत, कंपेल कोई कर रहा है ऑफिसर तो ये कानून को जो मैंने आपको सारे सेक्शंस बताए हैं ध्यान में रखिएगा, आधार जानिएगा, बेलेबल है या नॉन बेलेबल है। बेलेबल है तो 436 में बेल तो मिलेगी मिलेगी हाथों हाथ, बेल जेल में भी जाने की जरूरत नहीं है। अगर लेके भी जाते हैं कोई बात नहीं भाई, 24 घंटे के अंदर अंदर आपको रिहा होना ही पड़ेगा, होना ही पड़ेगा, हर हाल में रिहा होना पड़ेगा, क्योंकि पुलिस वाले आपको मजिस्ट्रेट के सामने लेके जाएंगे, क्या दिखाएंगे, क्या दिखाएंगे, क्या बोलेंगे, किस आधार पर हमने अरेस्ट करा है, सीधी बात। तो अगर आपको वीडियो के अंदर जो मैंने आपको जानकारी दी है, it is very very important. अगर आप ये प्रैक्टिकली सोचोगे, समझोगे, प्रोविजंस को थोड़ा दिमाग में रखोगे, बहुत ज्यादा आपकी लाइफ में काम आएगा, कोई भी आपसे रिश्वत नहीं मांग पाएगा, याद रखिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ऐसी डेली अपडेट्स के अंदर, साथ साथ ऐसी तरह की प्रैक्टिकल वीडियोस भी आप देखना चाहते हो तो प्लीज मुझे comment बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।